आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए इंडियन भूमन क्रिकेट टीम इंदिनो साउथ अफ्रिका में टीड़ट सीरीज खेल रही है पहले मैच में टीम इंडिया ने साथ विकेट से जीत दर्ज की और इस जीत में अहम रोल रहा 17 साल की जेमिमा रोडरिक्स का उन्होंने 37 रन की इनिंग खेली ये उनका पहला इंटरनाशनल मैच था क्रिकेट के साथ होकी भी खेलने वाली जेमिमा ने बेहत कम उमर में ही स्पोर्ट्स में दिल्चस्पी लेनी शुरू कर दी थी कम ही क्रिकेट फैंस जानते होंगे की जेमिमा क्रिकेटिंग फैमिली से आती है उनके पिता इवान कभी क्लब क्रिकेटर रहे हैं अब वो क्रिकेट कोच और ट्रेनर बन चुके हैं जेमिमा के दो बड़े भाई हैं दैश इवान कभी दोनों बेटों को क्रिकेट के ट्रेनिंग देते थे भाईयों को क्रिकेट खेलता देखकर जीमर्मा ने भी हाफ में बैट थाम लिया सिर्फ दो साल की उम्र में वो प्लास्टिक के बैट बॉल से खेलती थी